हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम चित्रकला के सबसे महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्नों को देखेंगे जो आपके 2024 के बोर्ड के एग्जाम में 100% यही प्रश्न आएंगे। फ्रेंड्स, आप इन प्रश्नों को एक दो बार देख के जरूर याद कर लीजिएगा और फ्रेंड्स इसको आप एक नोट्स बना के कॉपी पे जरूर लिख लीजिएगा, जिससे आप बोर्ड का एग्ज़ाम देने जाएं तो इन प्रश्नों का रिवीजन करके जरूर जाएं। फ्रेंड्स, आपके पेपर में 100% गारंटी देते हैं कि यही सब प्रश्न जरूर आएंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहले नंबर का सवाल है कि मुख्य रंग कितने होते हैं, जिसका ऑप्शन है फ्रेंड्स तीन होते हैं, दो होते हैं, पाँच या सात। तो देखिए फ्रेंड्स, जो मुख्य रंग होता है इसे हम प्राथमिक रंग भी कहते हैं। तो मुख्य रंगों की संख्या कितनी होती है, तो तीन होती है। तो इसका सही जवाब ए वाला होगा, यानी मुख्य रंगों की संख्या कितनी है, तीन। देखिए फ्रेंड्स, इसके साथ में आप याद रखिएगा कि मुख्य रंग में आपके तीन रंग आते हैं, उनका नाम क्या है। पहला होता है लाल, दूसरा होता है नीला और तीसरा होता है आपका पीला। इसको आप याद रखिएगा फ्रेंड्स कि मुख्य रंगों की संख्या कितनी होती है, तीन। और मुख्य रंगों की संख्या में कौन-कौन सा रंग आता है, तो लाल आता है, नीला आता है, पीला। इसको आप जरूर फ्रेंड्स याद रखिएगा और एक जगह कॉपी पे जरूर लिख लीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। और फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए फ्रेंड्स, और चैनल पे यदि आप नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे आपका अगला नंबर का सवाल है, दूसरे नंबर का, कि इनमें शीतल रंग कौन सा है। ऑप्शन है हरा, लाल, नारंगी, पीला। तो फ्रेंड्स देखिए, शीतल रंग का मतलब होता है ठंडा रंग। तो इसमें से देखेंगे ठंडा रंग कौन सा है, तो फ्रेंड्स ठंडा रंग में जो आता है वो होता है आपका कौन सा, हरा होता है। तो आप याद रखिएगा कि शीतल रंग कौन सा है, तो उसे कौन सा कहते हैं, हरा। तो इसका सही जवाब होगा ए, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए आपको फ्रेंड्स इसके साथ में प्रश्न पूछता रहता है कि गर्म रंग कौन सा होता है, तो गर्म रंग आपका लाल होता है। इसको साथ में याद रखिएगा कि गर्म रंग कौन सा होता है, लाल, और शीतल रंग कौन सा होता है, हरा। साथ में इसको याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। तीसरा नंबर का है कि इनमें कौन सा रंग गर्म है। देखिए फ्रेंड्स, ये प्रश्न आपका आ चुका कि गर्म रंग कौन सा होता है, तो ऑप्शन लाल होगा, नीला होगा, हरा होगा या धानी होगा। तो फ्रेंड्स जो गर्म रंग होता है वो होता है लाल, तो इसका सही जवाब होगा ए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका पूछता है कि ठंडा रंग कौन सा है, तो अभी फ्रेंड्स बताएं हरा, ठीक है, आप साथ में याद रखिएगा। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। यहाँ पे चौथा नंबर का सवाल आप देखिए यहाँ पे ओस्टवाल्ड चक्र में कितने रंग होते हैं? ऑप्शन है आठ रंग हो गए, सात होंगे, छः हो गए, पाँच होंगे। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि जो ओस्टवाल्ड होता है उसमें टोटल कितने रंग होते हैं? आठ रंग होते हैं। फ्रेंड्स इसके साथ में आप एक प्रश्न साथ में याद रखिएगा, जो इंद्रधनुष होता है, इंद्रधनुष, ठीक है, आप पढ़े भी होंगे साइंस में कि इंद्रधनुष में टोटल कितने रंग होते हैं, तो इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, जबकि ओस्टवाल्ड में कितने रंग होते हैं, तो आठ रंग होते हैं। इस प्रश्न का सही जवाब आपको होगा ए, कि ओस्टवाल्ड में आठ रंग और इंद्रधनुष में सात रंग। दोनों प्रश्नों को साथ में याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। पांचवा नंबर का है कि निम्नलिखित में द्वितीय रंग कौन सा है? ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अब यहाँ पे आपको बताना है कि द्वितीय रंगों की संख्या कितनी होती है। तो फ्रेंड्स देखिए आप याद रखिएगा कि जो द्वितीय रंग होता है उसमें आपका टोटल कितने रंग होते हैं? द्वितीय रंग में तीन रंग होते हैं। पहले ऑप्शन को देखते हैं, यहाँ पे दिया है नारंगी, लाल, पीला, नीला। देखिए फ्रेंड्स आपको पहले ही बता चुके हैं कि जैसे लाल रंग, पीला रंग और नीला रंग ये प्राथमिक रंग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो इसमें द्वितीय रंगों की संख्या तीन है, लेकिन यहाँ पे पूछा कि इसमें द्वितीय रंग कौन सा होगा, तो देखिए आपका नारंगी एक बच रहा है, तो इसका सही जवाब होगा आपका नारंगी। आप याद रखिएगा कि जो द्वितीय रंग होता है वो नारंगी होता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला नंबर का सवाल है कि तटस्थ रंग कौन सा है। ऑप्शन पहले पढ़िए आप, सफ़ेद काला, नारंगी पीला, लाल नीला, हरा पीला। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ तटस्थ रंग कौन सा है, इसको आप याद रखिएगा कि सफ़ेद और काला को तटस्थ रंग कहते हैं, तो इसका सही जवाब होगा ए कि तटस्थ रंग कौन सा है, तो सफ़ेद काला। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से एक प्रश्न आप याद रखिएगा कि सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है, तो सफ़ेद का विरोधी रंग काला, और काला के विरोधी रंग का क्या कौन सा होता है, तो सफ़ेद होता है। इस प्रश्न को भी साथ में याद रखिएगा, आपके पेपर में ये प्रश्न पूछता है कि सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा है, तो सफ़ेद का विरोधी रंग काला होता है, काला का विरोधी रंग क्या होता है, सफ़ेद होता है। और यदि प्रश्न पूछे तटस्थ रंग कौन सा है, तो सफ़ेद और काला क्या होता है, तटस्थ रंग है। समझ में आ गया होगा प्रश्न। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं जो सातवां नंबर का है। देखिए प्राथमिक अथवा मुख्य रंग कौन सा है, ठीक है। अभी फ्रेंड्स आपको बताएं कि प्राथमिक रंग या मुख्य रंगों की संख्या टोटल कितने हैं, तीन है। अब इसमें से देखना है कि प्राथमिक रंग और मुख्य रंग कौन सा है, तो पहले ऑप्शन को देखते हैं। हरा, आसमानी, पीला होगा, लाल, नीला, पीला होगा, लाल, नीला, पीला, काला, सफ़ेद, भूरा। देखिए फ्रेंड्स आपको प्रारंभ में ही बताया है कि मुख्य रंग जो होते हैं वो होते हैं लाल, फिर से लिख देते हैं जिससे आपको याद हो जाए प्रश्न, पीला और एक होता है नीला। कौन सा होता है? नीला। यही तीन रंग आपस में प्राथमिक रंग होते हैं। तो चलिए इसमें ऑप्शन में देखेंगे। देखिए लाल, नीला, पीला, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? आपका बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। देखिए बी और सी दोनों एक ही है, तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन सही हो सकता है, ठीक है। यहाँ भी देखिए लाल नीला पीला दिया, यहाँ भी लाल नीला पीला, तो दोनों ऑप्शन एक ही है, ठीक है। तो समझ में आ गया होगा कि प्राथमिक रंग कौन सा है। चलिए अब अगले रंग रंग अगले प्रश्न को देखते हैं। कौन सा रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है? पारदर्शी का मतलब ये होता है फ्रेंड्स कि जब एक परत से देखते हैं तो दूसरे परत के वस्तुएं दिखाई देती है तो उसे पारदर्शी कहते हैं। मतलब एक साइड से देखने पर दूसरे साइड की वस्तु दिखाई दे तो पारदर्शी होता है। अब इसमें पूछना है कि किस रंग का माध्यम जो होता है पारदर्शी की तरह कार्य करता है। यहाँ पे ऑप्शन है जल रंग का, तैल रंग का, एक्रिलिक रंग का या पेस्टल रंग का। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा जो तैल रंग होता है उसका माध्यम क्या होता है? पारदर्शी होता है। तो इस प्रश्न का आपका सही जवाब क्या होगा? बी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, इसको याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका नौवां नंबर का सवाल है, सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है? देखिए फ्रेंड्स अभी आपको बताएं, पहले ऑप्शन पढ़ ले पढ़ते हैं। पहला ऑप्शन है काला होगा, नीला होगा, आसमानी होगा या नारंगी होगा। तो फ्रेंड्स अभी आपको बताएं कि सफ़ेद का विरोधी रंग जो होता है काला होता है। कौन सा होता है? काला। तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? आपका ए वाला आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं कि लाल रंग में यदि नीला रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनेगा? ठीक है, यदि आप लाल रंग में नीला रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनता है? ऑप्शन है आपका बैगनी बनेगा, फिर इसके बाद आसमानी बनेगा, नारंगी या भूरा। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि जब लाल में हम नीला रंग मिलाते हैं तो आपका रंग जो प्राप्त होता है वो होता है बैगनी। इस प्रश्न का सही जवाब होगा ए, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे ग्यारहवां नंबर का सवाल है कि पीले रंग में लाल रंग मिलाने पर कौन सा रंग बनता है। देखिए अगले प्रश्न में था कि लाल रंग में यदि हम नीला रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनता है, तो बैगनी, इसको याद रखिएगा। फिर इसके अलावा है कि यदि हम पीला रंग लेते हैं उसमें लाल रंग मिला देते हैं तो कौन सा रंग मिलता है, तो मिलता है नारंगी। तो इसका सही जवाब क्या होगा, नारंगी। देखिए फ्रेंड्स इसको याद रखना है ना, तो आप इस तरह लिख लीजिए, इसको एक जगह लिख लेंगे ना, यदि पीले में हम लाल रंग को मिलाते हैं इस तरह करके प्लस करके, यदि हम पीले में हम क्या मिलाएं लाल रंग, तो हमें क्या मिलेगा नारंगी। इस तरह करके आप प्रश्न को लिख सकते हैं, ठीक है, याद रखिएगा इस तरह। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल यहाँ पे है, देखिए छठवां नंबर, सॉरी दोस्तों बारहवां नंबर का, कि द्वितीय रंग कितने होते हैं। तो फ्रेंड्स आपको बताएं, पहले ऑप्शन देख लेते हैं, छः होते हैं, दो होते हैं, दस होते हैं या तीन होते हैं। तो फ्रेंड्स आपको बताएं कि द्वितीय रंगों की संख्या कितनी होती है, तीन। इस प्रश्न का सही जवाब होगा आपका डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है।
चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए तेरह नंबर का सवाल है कि पीले रंग का विरोधी रंग कौन सा होता है? जैसे आपको बताएं कि जैसे सफ़ेद होता है, सफ़ेद का विरोधी रंग क्या होता है? काला, ये बताएं। और काला और सफ़ेद को दोनों क्या बोलते हैं? तटस्थ रंग भी बोलते हैं। तो सफ़ेद का विरोधी रंग काला या काला का विरोधी रंग सफ़ेद होता है। तो इसी प्रकार से यहाँ पूछ रहा है कि जो पीला रंग होता है उसका विरोधी रंग कौन सा होता है? तो पीले रंग का जो विरोधी रंग होता है वो नीला होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ए वाला करेक्ट होगा कि पीले रंग का जो विरोधी रंग होता है नीला होता है, ठीक है, याद रखिएगा। चौदह नंबर का, इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? ऑप्शन है सात होते हैं, आठ होते हैं, नौ होते हैं या दस होते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए अभी आपको बताएं कि जो इंद्रधनुष होता है उसमें टोटल कितने रंग होते हैं? सात रंग होते हैं। कौन कितने रंग होते हैं? सात। इसका सही जवाब होगा ए। फिर इसके अलावा आपको बताया कि जो ओस्टवाल्ड होता है, ओस्टवाल्ड, क्या ओस्टवाल्ड, ओस्टवाल्ड में टोटल कितने रंग होते हैं फ्रेंड्स? आठ होते हैं। दोनों प्रश्नों को साथ में याद रखिएगा, ये आपके पेपर में कई बार पूछा जा चुका है, ठीक है, इसलिए 2024 के पेपर में ये प्रश्न जरूर आएंगे, ठीक है, इन प्रश्नों का आप जरूर लिख लीजिएगा। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। पंद्रह नंबर का सवाल है कि कला शब्द किस भाषा का है? ऑप्शन है संस्कृत का होगा, हिंदी का होगा, फारसी का होगा या पीला का होगा। तो फ्रेंड जो कला शब्द है ना आपका संस्कृत भाषा का है, तो इसका सही जवाब होगा ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। सोलहवां नंबर का है कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? देखिए फ्रेंड्स आप प्रश्न को, इस प्रश्न को जरूर समझ लीजिए। इसके अलावा पेंसिल से संबंधित जितने भी प्रश्न बनते हैं उन प्रश्नों को आप जरूर एक जगह लिख के याद कर लीजिएगा, इसलिए पेंसिल से संबंधित आपके पेपर में जरूर प्रश्न आएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे है कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? ऑप्शन है two B, H B, two H, H. देखिए फ्रेंड्स यहाँ इसका सही जवाब होगा ए वाला। अब देखिए इस प्रश्न को याद कैसे रखेंगे? देखिए काला का इंग्लिश क्या होता है आपको पता होगा, काला का इंग्लिश ब्लैक होता है। क्या होता है? ब्लैक। देखिए इसका बी अक्षर यहाँ पे लिया गया, ठीक है, यहाँ पे बी अक्षर, बी मतलब ब्लैक, ब्लैक माने क्या होता है? अधिक काली, इसका क्या हो जाएगा? टू बी, इसको याद रखिएगा, ठीक है। जिसमें एच होगा, एच के द्वारा हल्का रेखा बनता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है आपका सत्रह नंबर का कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा हल्की होती है? आपका ऑप्शन है two H, H B, two B, four B. तो फ्रेंड्स आपको अभी बताए हैं कि बी जिसमें रहेगा उससे काली रेखा बनेगी, ठीक है, काली रेखा। अब फ्रेंड्स आपको बताएं कि एच जिसमें रहेगा उससे हल्की रेखा बनती है। अब देखिए यहाँ पे एच सिर्फ एक ही जगह दिया है, टू एच, तो यहाँ पे इसका सही जवाब होगा ए वाला करेक्ट होगा, ठीक है। अगला नंबर का सवाल है अट्ठारह नंबर का कि फूल और कली की बाहरी रेखा को बनाने के लिए किस नंबर के ब्रश का उपयोग करना चाहिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, फूल और कली की बाहरी रेखाओं को बनाने के लिए किस नंबर का ब्रश का प्रयोग करना चाहिए, तो ऑप्शन है टू नंबर का, फोर नंबर का, छः नंबर का या सात नंबर का। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा ए वाला करेक्ट होगा, टू नंबर का प्रयोग करना चाहिए। आपके सामने ये उन्नीस नंबर का सवाल है कि बनावट के दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपको बताना है कि जब बनावट की दृष्टि से आलेखन का प्रकार बताना है, तो देखिए फ्रेंड्स ऑप्शन है चार प्रकार के होंगे, दो प्रकार के होंगे या तीन प्रकार के होंगे या छह प्रकार के। तो आलेखन कितने प्रकार के होते हैं फ्रेंड्स, चार प्रकार के होते हैं। तो इसका सही जवाब होगा ए। चलिए अब देखते हैं फ्रेंड्स बीसवां नंबर का सवाल जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। आपके कला के पेपर में बीस बहुविकल्पी प्रश्न पूछेंगे, आप सभी को पता है, ठीक है। चलिए लास्ट सवाल को देखते हैं। यहाँ पे छत के केंद्र को अलंकृत करने के लिए कौन सा आलेखन उपयुक्त होता है? ऑप्शन है केंद्रीय आलेखन, कोने का आलेखन, किनारी का आलेखन या इनमें से कोई नहीं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ केंद्र है ना, तो केंद्र को यदि अलंकृत करना है तो आपको केंद्रीय आलेखन का प्रयोग करना पड़ता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब होगा ए, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कला से संबंधित बीस महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न आपको कराए हैं, इन प्रश्नों को आप जरूर कॉपी पे नोट्स कर लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।